एक गाइस वेलकम बैक टू मैं चैनल आज मैं आया हूं आपको के सब्सक्राइब का पार्ट थ्री का ट्यूट्यूरिल सीरीज कर लेके इस वीडियो में हम और बेट अजीव करेंगे तरबिन का अर्बिट अजीव करेंगे तो पहले हमने छोडा था सिर्फे और शिर्व एक स अब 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 शर्ब और सर्ब सब ऑर्बिटल टर्जेक्टरी पर इसमें जिर्वा मुपर गये तो नीचे आये तो हमरे पार सेमटीफ़ सैवन साइन साइटी अब हम उस साइन से कुछ टेक अन्ग लॉक करेंगे और चलो करते हैं तो फस्ट फॉल जन्रल रोकेट्री इसम अब तो किसी का कुछ होने सकता है ठीक है चलो कोई नहीं सबसे पहले चाहिए क्रू कमांड पॉट इसमें हम सबसे पहले फिर उसके बाद हम थर्मल डालेंगे हीट शील फ्रोटेक्शन के लिए इसमें हम डालेंगे पाराशूट इस तो गिवेट मोर स्टेबिलिटी थैन इसमें साइंस करेंगे थोड़ी सी साइंस मिस्ट्री गूट आल दिया हमने यह पारोमेटर अंड थर्ममेटर और यह हो गया हमारा कर्विन का कर्विन पॉलनों सरी हां कमांड पॉट का और इसके लगा दिया और उसके बायाद हम इसमें फ्यूल लगाएंगे अब हमें काफी फ्यूल चाहिए कि कर्विन की और विट के लिए हमें अराउंड 2.2-2.4 किलोमेटर पर सेकेंड की स्पीड चाहिए होती है और इसमें अब हम मैं इसको पूरे को कॉपी करना है मैं इसको पूर इसमें और इसमें क्या फरक है फर्स फफल इसमें इसका आयस पी जाता है 265 है और इसका 250 है तो 265 मतलब यह जादा देर तक रहे गा लेकिन इसमें इसमें गिंबल नहीं आप देख सकते हो अब गिंबल निग करता है वह वह बैसिकली रॉकिट को इप मनूवरिंग में काम क करता है तो हमें गेंबलिंग चाहिए तो हमें ले लेंगे लेंगे एंड हमारा कितने हो गया 3033 मिटेस पर सेकेंड हमें एक्चुली में और्बिट अचीव करने लिए 3500 या असपास हमें डेल्टावी की रिवार्मेंट हो थी यह जो है डेल्टावी है कि इसका जो वह है ना मुझे लगता है इसमें थ्रस्ट वेट रिशियो वह ना वन के करीब हार आईक और टैंक लगाया तो दिक्कत हो जाएगी तो अब हमें बेसिकली यह करना होगा कि इसमें बूस्टर्स लगाने इसमें बूस्टर्स लगाने से पहले हम डेडियल डेकॉपलर द्लगा देंगे यह वही दीकप्लर है जो उपपर हमने लगाया था लेकिन यह रीडियल है ठीक है इस साहीड मतलब होता है गो तो साइड़ वाला हमने यहांपे लगा दिया है इसमें हम सॉलिड फ्यूल बूस्टर लगा देंगे बट्वाइ में इकड़ से कंस्ट्रॉक्टिंग लाइक इस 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 यहाँ पर ही एक्टुली टिकप्लर लगेगा उधर लगाऊंगा तो लिक्कत आईगे मैं बताता हूं क्या है कि देखो स्कुल लगा लेते हैं कि आप इसमें आपने देखा कि हमापर की मैंने स्कूर सेट चेंच की डिरेक्शन चेंज मैंने इस लए कि क्यूंकि हमें जो एक्चली में अर्बिट अजीब करने के लिए आमें इस सीथी उपर जाना होता है फिर साइड़ वेय्स जाना होता है तो हम कि साइड बेस जाने के लिए इधर की साइड जाना होता है इस्ट की साइड जाने में फायदा होता हुआ आपको बात में बता हूंगा क्या होता है लेकिन इधर की साइड जाना और इधर की साइड में एरो डैनमिकली स्टेबल बनाना है तो इसलिए हमने इसके जो बूस्टर तो फिर नहीं यह यह इस पीबल नहीं रहा पाता और फिलिप कर जाता इसमें अब हम फिंस लगा देंगे कुछ फिंस हो गए कि अब तरिया तो यह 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 काफी है यह काफी है यह काफी है बहुत सही बन गया 490 मिटर्स पर सेकेंड वर्ट कूल ठीक है हाँ एनिफिंग एल्स कम्मिनिकेशन नो नो नथिंग नथिंग सो अब हम और वेट अचीव करते हैं स्टेजिंग साफ सही है बढ़िया है अब यह जो इंजन से वह इसके साफ स्टार्ट कर दी लेकिन इसकी जुरत नहीं थी इसलिए करना पड़ा क्योंकि इसमें गेंबलिंग है तो फिर अगर मैंने सीदा बीना गेंबलिंग के किया तो इसकी डिरेक्शन को गंड्रोल नहीं कर पाऊंगा तो इसलिए मैं इंजन अर्यू रेड़ी जब आगर मैं येस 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 वी अलस रेड़ी तो लेट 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 अगांटन बिगें तन नाइन एट सेवें शिक्स फाइव पोर त्री तू वन इगनिशन लिफट आफ तुदी आर्थ और बेट कर बेंगें तो अब हम जा रहे हैं यह हं ज्यादा ही तू है अब यह जदा इसका पावर इंज कर देते हैं और इसमें 5,000 मीटर हमें यहां पर रूल कंट्रोर कर रहां ठीक है यह मैं इसको पहले फर्स और फॉर्फॉल करता हूं और हम इसमें यहां पर जाएंगे 5000 मीटर पहमें इसमें इधर आना था इदर लेकिन कोई बात नहीं और अभी 15,000 मिटर्स जब अचीब कर लेगा तब हमें पॉइंटर इधर होना छी फ्रोग्रेड मार्कर इधर होना छी तो हम उसकी प्रिये जा रहे हैं कि यह काफी स्टेबल शिब बनाई है हमने देख रहा है कि अब यहां पर एक बार आने के बाद इसको फूल करना होगा हमें पॉजिशन को और आपसे समें देखनी होगी सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब करने के लिए अगर हम पत्थर लेते हैं ठीक है पत्थर उसको आप स्ट्रिंग से अटैच करो दागे से बांदो और गुमाओ तो एक सर्टन विलॉसिटी चाहिए होती एक सर्टन स्पीड से अगर अगर तुम गुमाओं तो नीचे नहीं गरता ठीक है वो एक सेम चीज्ज यहां पर अपलाए होती है अगर तुम एक सब्सक्राइब से इसको आर्थ के आराउंड ले जाते हो तो फिर यह नीचे नहीं गरता जैसी वह जो पत्थर है इसको एक पत्थर की तरह समझो ठीक है वो पत्थर को अगर हम स्पीड पे रहने देते हैं तो फिर वो चलता रहता है ठीक है वो घूमता रहेगा बीना नीचे गिर अगर उससे स्लो गया तो नीचे गिर जाएगा वह यहां पर है जो ग्रैविटी है ना इसमें ग्रैविटी वो एक्चुली इसका वो धागा है और यह पत्थर है तो हमें एक सटेन स्पीड से इसको घुमाना पड़ेगा इसके चारो जिसे वह एक स्टेबल और इसकी चारो तरफ अर्चीव कर सके ठीक है इसलिए हम साइडवेज जाते हैं और इस ठीक हूँ जाते हैं कहीं और क्यों नहीं इसलिए क्योंकि यह आर्थ जो अब हमें क्या करना है यह हमारा आ गया है अब हम यहां पर हसाइन संबाद में करेंगे इसको इधर की साइड पॉइंट करना है बिल्कुल बॉर्डर पे और हमें इंजिन स्टाट करने है जिसमें हम इंजिन स्टाट करें जब भी आपको डाउट और यह अगर कॉंस्टेंट है इसकी दूरी तो ठीक है अगर नहीं है इसके प्रॉब्लम तो अभी यह जैसे कॉंस्टेंट जाये बट इनिशली इस अच्छा रहेगा तो इस जितना रहेगा उतना अच्छा रहेग यह जाना चाहिए और बेस्ट रहता है जब एक जगे स्टेवल रहता है जैसे अभी हो गया वही सबसे बेस्ट है अभी दूर जाने लगा है तो मैं इसमें करता हूँ अब देखो हम जैसे जैसे विलासिटी कर रहे है यह बढ़ रहा है ठीक है बढ़ना लाजमी भी है क्योंकि अब हम एक स्पीड है कि जितना जादा दूर से स्पीड बढ़ाएंगे उतनी जादा दूर जाके गिरेगा व अब यह सबसे लोएस पॉइंट और विट अचीव करने के लिए इस पैरी अचीव को एटमस्वेर से बहार ले जाना पड़ेगा और एकमस्वेर हमारे 70,000 कि फिल्टाउजन मीटर पर खाता है तो उससे उपढ़ ले जाना होगा तो इतना एक फोल लाना हमें सबसे लेकिन सर्क्लर और्बिट के लिए मैं यहां पर काम कर रहा हूं हमेशा इदर लेकर आओ पॉइंट करो एंड फायर अप इंचिन इसी स्क्रीन पर ज्यादा काम करते हो हो गया जब यह दोना इंटरचेंज करते ना पोजीशन तो आपका सर्क्लर और्बिट अचीव हो जात यहां पर साइंस कर लेते हैं इसमें हमने पिछले वीडियो पर साइंस इसकी करी थी तो इस पर ज्यादा मिलेगा नी तो हम जब लो आर्थ ऑर्बिट में लब लो एट्मोस्वेर पे करने के लिए मैं उस समय करूंगा अभी जो करना है मुझे वह करना है क्रू रिपोर्ट बेसिकली मैंने शायद इसली वीडियो में करा था सो इस अब यह करना है वह यह करके एवीए रिपोर्ट लेनी है यह हमने यह एबिलिटी इसी अनलोक करी थी अभी तो बोर्ड कर दो और यह अड़े अलग अलग बायों सोते हैं जैसे इसके उपर था ना तो यह एक बायों सब्सक्राइब तो इसको हम फिर से बोड कराके डिफरेंट बायों पर जाने की कोशिश करेंगे जो कि यह होगा तो अब इसको फिर से इबिये कराते हैं एब यह इंड रास लेंस तो कीप एक्सपेरिमेंट इसको ऐसे ही करते करते आपको सारे बायों से उपर से इतने भी साइन्स के ओपर से गुजरेगा उतना फिर आपको एवियर रिपोर्ट साइन्स मिलती रहेंगी तो वैसे ही बस आप करते रहा हूँ अब हमने इसको डी ऑर्बिट करते हैं डी ऑर्बिट के लिए हम इसमें रेट्रोगेट पर्फॉर्म करेंगे और यह डी ऑर्बिट होगा अब इसको जूद्ध करेंगे उसके लिए हम क्या करेंगे कि हम इस प्रेट्रोगेट करेंगे हम耐 ऑक्नी अपको डेट्रोगेट क्या होता है है एक है यह तो प्rook्रेड हो गया अच्छा होता है जहां पे वो डियुक्शन जया पे आप जा रहे हैं उसकी हम उसमस्की मार्परयां यहां सब्सक्र्स अपरश धरेखेंस के लिए आद्याहईन हां तो अभी हम ट्राइ करेंगे कर्फिल स्पेस सेंटर है यहां से हमने और बिट ले इसे लांच किया था यहीं प्याने के लिए तो हम जो इसका और डी और बिट मनुवर है वह कहीं यहां पर मन परफॉर्म करेंगे और लेट सी क्या होता है तो अभी टाइम वाप कर देते हैं को इदर ले आते हैं अब हम रेट्रोगेट पॉइंट करेंगे और रिटाय तो लैंड नोन कर्बस्पेस सेंटर सो अभी इसमें जल्दी से साइंस परफॉर्म कर लेते हैं तो अब रेट्रोगेट बन करके हमारा होगे आप हम नीचे गिर रहे हैं तो कुछ नहीं करना आप हमें डिच कर देना है यह हो गया है एंड डिलेट्रोग्रेट की साइट ही है हम अब लोग टेंप्रेचर यह सब्सक्राइब मिस्ट्री को यह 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 वह परका यह फट रहा है एक्चली इसकी फिंस फट रही है है और कुछ नहीं कि मुझे इदर लैंड होना था यहार वो रात की दिखाई नहीं मैं थोड़ा आ गया था मुझे पलागी रहा था मैं आ गया गया कि असलो कोई नहीं है विल ट्राइट वे मिट सम्टाइम एल्स सम्टाइम एल्स सम्टाइम एल्स पिरसे कर विल से सेंट्र आपके पास आएंगे डूंट वरी कि अच्छा क्रूर रिपोर्ट तो ले लो कि इभी एक्स्पेरिमेंट हो गया अच्छा जब भी टेंप्रेचर के जाए तो क्यूंट इसे उसको अटा दो रोटीट कर दो के तो वह हट जाएगा अच्छा कर दो आपको बताया था ना वी एक प्रॉक्सिमेशन ही थी जातर यह आपको एक्सपीरेंस भी आएगा कि लाइंट कहां से कराना है कैसे करब सेंटर की तरफ ही कराना है जितना पास लाइते हैं अगर श्रीज सेंटर से उतना ही ज्यादा फंट्स मिलते हैं इसको कर देना यह ऐसा होता है सी लेवल से हमेशे इसको कर देना जिससे अगर ग्रास पे लाइंट कर रहे हो तो उसे सबसे वह ग्रास से डिस्टेंस बिताएगा सी लेवल नहीं बताएगा 5000 मिटर मैं खूल दूंगा शूट को 5000 हो गया और यह अब यादा खुले है बंता ह आपको लगे कि वेट जादा है तो वेट को कम करने के लिए जैट यह जैट आप कर सकते हो इसकी जो वेट है वो कम हो जाएगा तो यह वो टूड गया है कुछ कर ने सकते हैं लेकिन हाँ मूंची बस नीचे जा रहे है और यह विल हैव टच्टाउन स्प्लाश्टाउन रहा हमार आज का एक्स्परिमेंट और तुम आओ रवा रहा हू और बहुत लाओ लू रहा हैज का एक पर बहुत लाओ अडर यह पर दो बोड करो 107 साइम्स ओकी कुल सो हमें इसका लेवल वन वी हो गया वेरी गुड़ सो गाइस आज के लिए पर हम इतना ही रखते हैं थैंकि तो मच फॉर वाचिंग अभी हमने अर्बिट अचीव किया अब हम नेक्स्ट में हम जाने वाले हैं मून पर नेक्स्ट में हम मून पर जाएंग है ठीक है मून पर जाएंगे तो अभी के लिए बस इतना ख्यार रखो घर पर रहो सेफ रहो एंड बी हेल्थी बाबाइब झाले हम जाएंगे तो अबाइब झाले हम जाएंगे तो अबाइब